गहना ने खोला उर्वशी का रहश्य मही कमरा शिमारू के लोगपुरिये शोग गउना एक प्रथा में दर्से को उकचप का ड्रामा देखनों को मिल रहा है सो में आप सभी ने अब तक देखा कि गहना चोरी चीपे उर्वशी के काले जादू वाले कमरे में भुशती है और उसके यग्ग के उपर गुंबारा बातती है जिसमें गंगा जल भरा रहता है जल्द ही वा देखती है कि उर्वशी अपने कालू जादू से गवरों को हमेशा के लिए अपने वस्मे करने की क्रिया शुरू करती है वह गवरों को अपने कमरे में बुला कर अपने काले जादू की सुरूआत करती है जल्दी गहना गुबारा फोड़ती है और उर्वशी के यगगों को खराब कर देती है अब गहना का अगला कदम उस कमरे में जाना है जिसमें उस तांत्री की काली आत्मा रहती है गहना उस कमरे के ताले को तोड़ने की कोसिस करती है मगर उर्वशी आ जाती है दोनों की पीच काफी बहस छिड़ जाती है अब आने आले अपिसोड में आप सब भी देखेंगे कि उर्वशी गहना को कमरा नहीं खुलने देती है जिसके कारण में दुर्गामा से मिलती है और उनको पूरा मांजरा समझाती है दुर्गामा गहना से कहती है कि उस बंद कमरे के पीचे कोई बहुत बड़ा रहेश्य छिपा हुआ है जिसे उसे उजागर करना होगा गहना फैसला करती है कि वह उस कमरे की जांस परतल करेगी गहना उस कमरे की चाबी को खोशती है और दरवाजे को खोलती है गहना जैसे ही कमरे के दरवाज़े खोलती है वो हैरान रह जाती है हे भगवान कमरे में ऐसा क्या है जिसे देखकर गहरा है हैरान हो गई आपको क्या लगता है हमें अपनी राए नीचे कमेंट शेक्षन बताए और अधी अप्डेट प्राप्ट करने के लिए बने रहे